तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसा बताऊंगा जिससे आपका दिमाग हिल जाएगा और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। तो वीडियो में आगे बने रहने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो दोस्तों, आप सब ये बताइए कि क्या वोडाफोन का फुल फॉर्म आप सबको मालूम है क्या होता है? वोडाफोन का फुल फॉर्म होता है वॉइस डाटा फ़ोन, यानी वोडाफोन। क्या आप सभी लोगों को पता है कि एक दिन में मैगी के कितने पैकेट बिकते हैं? नहीं ना, एक दिन में मैगी के तकरीबन एक सौ बीस मिलियन पैकेट बिकते हैं। है ना हैरान करने वाली बात? दोस्तों, क्या आपको पता है कि शतरंज दुनिया के सबसे ज़्यादा दिमागी कसरत कराने वाला खेल है, जिसका आविष्कार भारत में ही हुआ था। मनोवैज्ञानिकों का कहना है कि शतरंज खेलने से दिमाग जटिल प्रश्नों को सुलझाने की ताकत को बढ़ाता है। क्या आपको पता है कि जब हम बोलते हैं तो कितने मसल्स काम करते हैं? तो मैं बताता हूँ, जब हम बोलते हैं तो लगभग बहत्तर मसल्स काम करते हैं। क्या आपको पता है कि मधुमक्खी उड़ते समय एक सेकंड में अपने पंखों को कितनी बार हिलाती है? तो चलिए हम बताते हैं। मधुमक्खी एक सेकंड में अपने पंखों को एक सौ साठ बार हिलाती है। क्या आपको पता है कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में जितने लोग हैं उससे कहीं ज़्यादा कुत्ते हैं? दोस्तों, आप सब जानते हैं कि ताश के पत्तों में चार राजा होते हैं, ये तो सभी जानते होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि उनमें से एक राजा की मूछें नहीं होती है और वो राजा कौन है? जी हाँ, वो राजा है the king of heart. Superman का नाम सुनते ही आपके सामने ऐसा इमेज उड़ते हुए आ जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि पहले के सुपर हीरो के पास उड़ने की शक्ति नहीं थी, जिसे बाद में डिजाइन किया गया था। कई बार माता-पिता से पैसे मांगते वक्त कहते हैं कि कोई पैसे का पेड़ नहीं लगा है और ना ही पैसे कहीं से बारिश हो रही है, लेकिन ब्रह्मांड में एक ऐसा जगह है जहां पर पैसे की जगह हीरे की बारिश होती है। जी हाँ, आपने सही सुना, पैसा नहीं बल्कि हीरे की बारिश होती है। सैटर्न और जुपिटर ऐसे ही दो ग्रह हैं जहां वातावरण के बदलाव के कारण वहां हीरे की बारिश होती है। क्या आप जानते हैं कि फ़ोटो खींचते समय लोग से ची बोलते हैं ताकि स्माइली फ़ोटो आ सके, लेकिन पहले के ज़माने में लोग से प्रो बोलते थे ताकि गंभीरता आ सके। शायद इसीलिए पहले के राजा महाराजाओं के फ़ोटो सीरियस पोज में होते थे। आप भी बोलकर देख सकते हैं। क्या आपको पता है कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट का मोस्ट पॉपुलर ए होता है, लेकिन जब आप इंग्लिश अल्फ़ाबेट टेबल लिखते हैं जैसे कि O N E one, T W O two इत्यादि, तो इन सब के बीच ए कब आता है? जरा सोचिए। नहीं पता है? चलिए मैं बताता हूँ कब आता है। जी हाँ, वन थाउजेंड खा गए ना चक्कर, क्योंकि एक से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक इंग्लिश में लिखने पर ए की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को लाइक साथ ही सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम आपको ज़रूर मिलें। धन्यवाद।